कि नमस्कार दोस्त आपका बहुत-बहुत स्वागत आपके खास चनल रेट मेराज मेले के राउंट के सामने आरलाल की सिक्षण अधिकम के सिधान प्रिंसिपल्स ओफ टीचिंग लर्णी हिंदी मीडियम के विद्यारतियों के लिए जो डॉक्टर नीरु जी ने दौरा कि गई है अचाहे यह कूस्ताग आου किसकी में काम आती है अगर आप बीले七 का का रे हो अगर आप बीड कर रहे हो एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो उत सिचुआशन में यह बुक्ट आपके बहुत काम आती है सी टेट, यूपी टेट, सूपर टेट, अधर स्टेट के टेट, या जितने में टीचिंग एक्जाम्स होते हैं सम्में एक सफल गुक है, अगर आपको टीचिंग स्किल्स जाननी है तो यह बुक बड़ी शांदार गुक है बात कर लेते हैं इसके प्राइस टेग की सबसे पहले इसकी विससूच की बात कर लेते हैं विससूच में आपको संप्रेशन, शिक्षण के सिधान, शिक्षण के सुत्र, शिक्षण प्रावधिया, शिक्षण की नवीन विधाई या उपागम जिनको हम बोलते हैं शुक्ष्मि शुक्षण, शुक्षण के आधार भूत कौशल, अपेक्षित अधिगम इस्तर, शुक्षण अधिगम सामगली, शुक्षण अधिगम सामगरी के प्रकार, शुक्षण अधिगम सामगरी के निर्मान प्रियोग एवं परकरकाओं में सावधार्या, तो ये topics इस आप यहां से स्क्रीनशोट ले सकते हैं जार्ण का नाम है संप्रेशं का अर्थ तो जो अर्थ है उसकी डेफिनिशन जो हुमारे शिक्षा वित्य उनके द्वारा दी गई है वो सब दिया गया है संप्रेशन प्रक्रिया के ततू अच्छा फ्लो चार्ट का और शुटोटे जो डायग्राम से इनका भरपूर प्रियोग किया गया है ताकि आप किसी भी टोपिक को समझने वाले उनके फ्लो को समझने के लिए कोई भी आपके अंदर दूइधा पैता ना हो आप इजिली किसी भी टोपिक को समझ सके आगे चलते हैं जैसे आप आगे चलेंगे परभावी समप्रेशन की सिद्धात अच्छे इसकी खास बात मुझे क्या लगी इसमें फालतो की फियोरी नीद भर रखी है पोइंट टो पोइंट बाते बताये गई है सिर्क पोइंट टो पोइंट बाते लिखी गई है तो आपको ऐसे तो बिल्कुल नहीं लगेगा जैसे मैंने बालवी कास का जब रिव्यू कर रहा था बुक का सिम वही पैटर्ण है आपको ऐसा लगेगा आप हैंट डिटन नोटस पढ़ रहे हो आपको फालतो दिमाग लणा की आप शकता नहीं है या किसी अधर बुक को रिकमेंडेट करने की आप शकता नहीं है आप इस बुक को पढ़के अपने बेसिक्स किलियर कर सकते है करना यह है किसी भी टीचिंग एग्जाम की प्रपेशन करने से पहले पहले आपको इसके बेसिक्स को समझना पढ़ेगा इन बुक की हेल्प से उसके बाद आप प्रिवेश एर में आएगे कॉम्पेटिटिव एग्जाम से कोशन को प्रेक्टिस कर सकते है जिससे आप इजिली किसी भी एग्जाम को क्रेक कर सकते है तो आप देख सकते हैं पैटन दिया गया है जहां पर फ्लो चार्ट का भरपूर प्रियोग किया गया है आप आगे चलोगे तो प्रिक्सा प्योगी महत्पूर्ट प्रशन दिये गए है इसमें पहले में विस्तरत उत्रिया प्रशन उसके बाद लगूत्रिया प्रशन उसके बाद अतिलगूत्रिया प्रशन और लास्ट में आपको बहुगल परशन देखने को मिलते हैं उनकी उत्रमाला पर आपको देखने को साथ में मिलती है तो पैटर्ण बड़ा सावान्य ऐसा है पहले चैप्टर है हेडिंग दी गई है उनके दिए फ्लो चार्ट से उसके अंदर छुटे पोइंट्स बनाये गए है लास्ट में आपको परिक्सफ योगी महत्बूर परशन देखने को मिलती है तो इस बुकिकर में बाद करूँ इस बुक में इसी प्रकार से सारे के सारे यो चैप्टर है उनको संजोया गया है बहुती सामानिय भाषा में लिखे गए है आप ड्रेक्ट पढ़ सकते हैं हेनिटिन नोट्स बनाने को यह उशकता नहीं है पॉइंट टो पॉइंट जाकर आप चीजों को देख सकते हैं कि कैसे कौन सी चीज कहां पर आ रही है पॉरी बुक में सेम पैटन को इस्तमाल किया गया है तो यह था एक छोटा सा रिव्यू सिक्षर अधिगम के सिद्धान बुक का अगर पॉइंट की बात करूँ रेटिंग की बात करूँ तो पांच में से सको साड़ेतीन स्टार मिलेंगे क्यों मिलेंगे इसमें number of objective questions काफी कम है इसमें number of objective questions बढ़ा सकते थे हमें अलग-अलग question man की आउशकता पड़ेगी अगर हम BTC कर रहे है राजन के, पवन के जो question man को आउशकता पड़ेगी सिर्फ इसलिए क्योंकि उसमें objective questions जादा है फिर directly exams में आते है इसमें इतनी ज़्यादा तादाद नहीं है लेकिन जास आपको बेसिक्स क्लियर करना है teaching field में क्या-क्या skills होती है को उनकों ते नियम होती है उनको क्लियर करना है तो ये book खुद में बहुत राम मान है बहुत अच्छी book है उम्मिद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लेगी हो कि वीडियो अच्छी लेगी तो प्रिज़ लाइक कर देख चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ये था शीक्षन अधिकम के सिदान इससे पहले हम बाल विकास ये हमसे सीखने के प्रकिरया का रिवीव कर चुके है अगर आपको किसी भी प्रकार का book का रिवीव कराना है तो please comment कर दीज़ेगा हम उसी book का रिवीव करेंगे ताकि आप उसको खरीज़ने से लेख जरूर लेगी क्या वो बुक आपकी उम्मीदों पर खड़ा उतरेगी या नहीं Thank you so much for watching this video